नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर, जहां हम आपको भारत की प्राचीन और अद्बुत कहानियों से रूबरू करवाते हैं। आज हम आपको लेकर चलेगे ओरिसा के पुरी स्थित जगननात मंदिर, जहां हर 12-19 साल में भगवान जगननात, बलभद्र और सुबद्रा की प्रतिमाओ का परिवर्तन होता है, और इसके दोरान पुरी शहर में ब्लेकाउट हो जाता है। इस प्रक्रिया को नवकलेवर कहा जाता है। आए जानते हैं इसके पीछे का रहस्यत। नवकलेवर प्रक्रिया की शुरूआद दरू लकडी के चैन से होती है। भगवान के नए विग्रहों के लिए पवित्र नीम के पेड़ों का चैन किया जाता है। ये पेर कुछ यात्रा शुरू होती है, जिसमें चुने गए पेडों को पुरी लाया जाता है। यहाँ पर विशेष कारिगर, जिन्हें, महारण, कहा जाता है, इन पेडों से नई प्रतिमाई बनाते हैं। प्रतिमा निर्मान की यह प्रक्रिया अत्यंत गुप्त रूप से होती है और इसमें किसी बाहरी व्यक्ति का प्रवेश वर्जित होता है। प्रक्रिया रात के अंधेरे में और पूर्ण गोपनियता के साथ की जाती है। प्रक्रिया और पूरी सिटी में ब्लेकाउट का रहस्य यह मंदिर केवल एक धार्मिक स्थल नहीं है। बलकि इसकी परमपराय और चमतकार हमें यह सिखाते हैं कि हमारी दुनिया में बहुत सी बाते हैं जो तर्क और विज्ञान से परे हैं। अगर आपको हमारी यह विडियो पसंद आई हो तो क्रिपया लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।